Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत ओमान द्विपक्षीय वार्ता के बारे में। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ओमान के Sultan Haitham bin Tarik ने द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने के लिए एक विज़न दस्तावेज अपनाया है। दोनों देश रक्षा संबंधों को मजबूत करेंगे और इसके बीच में एक समग्र आर्थिक साझेदारी समझौते पर जल्द लागू करने के लिए भी सहमति बनी है। विभिन्न समझौतों की अगर बात करें तो दोनों पक्षों ने पांच दस्तावेजों पर हस्ताक्षर किए हैं, जिनमें मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए भारत की वित्तीय खुफिया इकाई और राष्ट्रीय वित्तीय सूचना केंद्र के बीच एक समझौता शामिल है। भारत और ओमान के बीच प्राचीन संबंधों का जश्न मनाने के संकेत के रूप में दोनों पक्षों ने संस्कृति मंत्रालय द्वारा एक जहाज की समुद्री यात्रा को फिर से बनाने का प्रस्ताव भी उठाया है, जिसके 2025 से 2026 के दौरान गुजरात के मांडवी से मस्कट तक रवाना होने की उम्मीद है। दोनों पक्ष भविष्य के लिए एक संयुक्त साझेदारी शीर्षक वाले एक विज़न दस्तावेज पर सहमत हुए हैं, जिससे संबंधों को उन्नत करने के लिए महत्वपूर्ण कई क्षेत्रों को शामिल किया गया है। डिजिटल कनेक्टिविटी, चिकित्सा पर्यटन, समुद्री सुरक्षा, आतिथ्य, कृषि और खाद्य सुरक्षा कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिन पर विज़न दस्तावेज ने ध्यान केंद्रित किया है। ओमान भारत संयुक्त निवेश कोष की तीसरी किश्त में ओमान और खाड़ी क्षेत्र से भारतीय अर्थव्यवस्था के सबसे तेजी से बढ़ते क्षेत्रों में निवेश लाने की क्षमता है। अब हम बात करेंगे भारत ओमान द्विपक्षीय संबंधों की पृष्ठभूमि के बारे में। ओमान सल्तनत भारत का एक रणनीतिक साझेदार है और खाड़ी सहयोग परिषद, अरब लीग और हिंद महासागर रीम एसोसिएशन मंचों पर एक महत्वपूर्ण वार्ताकार है। भारत और ओमान भूगोल, इतिहास और संस्कृति से जुड़े हुए देश हैं और उनके बीच में बहुत गहरे संबंध भी हैं। दोनों देशों के राजनयिक संबंध 1955 में स्थापित किए गए थे और 2008 में रिश्ते को रणनीतिक साझेदारी में अपग्रेड किया गया था। भारत और ओमान के बीच अक्सर उच्चतम स्तर पर यात्राओं का आदान प्रदान होता रहा है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने फरवरी 2018 में ओमान का दौरा किया था। भारत और ओमान दोनों देशों के बीच आर्थिक और वाणिज्यिक संबंधों को मजबूत करने को उच्च प्राथमिकता देते हैं। भारत ओमान संयुक्त आयोग बैठक के संस्थागत तंत्र में भारत और ओमान के बीच आर्थिक सहयोग की गहन समीक्षा की गई है। 2019 और 20 के दौरान द्विपक्षीय व्यापार पाँच पॉइंट तिरानवे बिलियन अमेरिकी डॉलर था और 2020 और 21 के दौरान कुल व्यापार 4.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर था। इनमें प्रमुख निर्यात की अगर बात की जाए तो खनिज ईंधन और उसके आसवन के उत्पाद, कपड़ा, मशीनरी, बिजली के सामान, रसायन, लोहा और इस्पात, चाय, कॉफी, मसाले, चावल और मांस उत्पाद, समुद्री भोजन इत्यादि का निर्यात होता है। और आयात की अगर बात करें तो यूरिया, एलएनजी, पॉलीप्रोपाइलीन, तेल, खजूर और क्रोमाइट अयस्क। ओमान भारत संयुक्त निवेश कोष, भारतीय स्टेट बैंक और ओमान के पूर्ववर्ती राज्य जनरल रिजर्व फंड के बीच 50-50 प्रतिशत का संयुक्त उद्यम है। भारतीय कंपनियों ने ओमान में लोहा और इस्पात, सीमेंट, उर्वरक, कपड़ा, केबल, रसायन, ऑटोमोबाइल इत्यादि क्षेत्रों में भारी निवेश भी किया है। ओमान में भारतीय समुदाय की अगर बात करें तो ओमान में लगभग छह लाख चौबीस हजार भारतीय रहते हैं, जिनमें से लगभग चार लाख तिरासी हजार नौ सौ एक श्रमिक और पेशेवर हैं। ओमान का मूल कानून विभिन्न प्रकार की पूजा के अधिकार को मान्यता देता है। हिंदू व्यापारी समुदाय के पास दो मंदिर भी है वहां पर, जिनमें से एक सदियों पुराना है और उसका अपना शमशान घाट भी है। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.